नमस्कार दोस्तों, एक बहुत दुखद घटना सामने आई है नॉर्थ ईस्ट से। बेसिकली बताया जा रहा है कि मेघालय के अंदर Coal mine Tragedy देखने को मिला है, जिसकी वजह से सिक्स माइग्रेंट वर्कर्स, क्योंकि ये जो हम वर्कर्स की बात कर रहे हैं ये असम से आए थे और छह वर्कर्स की यहां पर मृत्यु हो गई है। यहां पर आप देख सकते हो इंडिया टुडे का आर्टिकल है, six miners killed at abandoned coal mine in Meghalaya after falling into 150 feet deep pit. अब देखिएगा दोस्तों, यहां पर जब हम बात करते हैं मेघालय के अंदर Coal Mining की, तो अक्सर आप सुनते होंगे Rat Hole Mining. तो इसके बारे में भी मैं बताऊंगा आपको कि एग्जैक्टली होता क्या है, क्योंकि यहां पर इलीगल तरीके से किया जाता है। एनजीटी ने ऑलरेडी इसको बैन कर रखा है, मेघालय के अंदर कोई भी माइनिंग नहीं होनी चाहिए, लेकिन उसके बावजूद भी आपको कई प्रकार के illegal mining देखने को मिलेंगे। तो इसके बारे में जानते हैं डिटेल से। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। Six labourers were killed in an accident inside an abandoned coal mine. तो ध्यान रखिएगा कि पहले कोई Coal mine हुआ करता होगा तो वहां से इलीगल तरीके से वहां से थोड़े बहुत जो भी कोल बचे होंगे उसको निकालने की शायद कोशिश की जा रही होगी और उसी चक्कर में यहां पर मृत्यु हो जाती है। कहां पर हुआ है एग्जैक्टली मेघालय के अंदर? तो ये हुआ है दोस्तों East Jaintia Hills on Thursday evening. तो यहां पर आप मैप देख सकते हो, ये मेघालय का मैप है और यहां पर ध्यान रखिएगा मेघालय जो है वो सिर्फ एक ही इंडियन स्टेट से टच करता है उसकी बाउंड्री, और वो है आपका आसाम। तो ध्यान रखना है आपको, आसाम के साथ ही इसकी बाउंड्री टच होती है और नीचे आपका बांग्लादेश आ जाता है। और यहां पर आप देख सकते हो इसके एकदम ईस्टर्न साइड में यहां पर आपको मिलेगा ईस्ट जयंतिया हिल। ऑल्दो आपको पता होगा इसको तीन तरह से हम देखते हैं, गारो, खासी, जयंतिया। यहां पर सबसे वेस्टर्न साइड ये गारो आ जाता है, बीच में ये खासी है, इसमें वेस्ट खासी, साउथ खासी, और यहां पर जो शिलोंग इसकी कैपिटल है वो आपका ईस्ट खासी हिल में आपको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट यहां पर जो फेमस प्लेस है चेरापूंजी, मौसिनराम, मौसिनराम जहां पर सबसे ज्यादा बारिश होती है, तो ये सब आपको यहां पर ईस्ट खासी हिल में मिलेंगे। लेकिन जो Coal Mining की ट्रेजेडी हुई है दोस्तों, ध्यान रखना आपको, ईस्ट जयंतिया हिल की हम बात कर रहे हैं। तो बेसिकली एक्सीडेंट हुआ कैसे? तो बताया जा रहा है कि यहां पर इलीगल तरीके से इसको डिग करने की कोशिश की जा रही होगी जो अबेंडन्ड माइन था, और वहां पर 150 फीट डीप, डीप जो है वो गड्ढा किया गया होगा और उसके अंदर वो गिर गए। और उसके बाद से बताया गया कि अगले दिन फ्राइडे मॉर्निंग को यहां पर जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, पुलिस है, उनको इसके बारे में खबर मिला और सिक्स बॉडीज यहां पर रिकवर किया गया है। और यहां पर बताया जा रहा है कि चार बॉडीज को आइडेंटिफाई कर दिया जा चुका है और ये बेसिकली सभी लोग जो आसाम का विलेज है जलालाबाद विलेज, ठीक है। और मैं आपको बता दूं ये करीमगंज डिस्ट्रिक्ट, देखिएगा ये जो ईस्ट जयंतिया हिल है इसी के नीचे यहां पर आप देख रहे हो ना, यहीं पर करीमगंज डिस्ट्रिक्ट आपको देखने को मिलेगा, जो आसाम का एकदम नीचे वाला साइड है यहां पर त्रिपुरा के पास, ठीक है। तो यहीं से वो माइग्रेट होकर इधर आए थे और illegal mining करने की कोशिश कर रहे थे। अब यहां पर एक क्वेश्चन आता है कि क्या ये एक्सीडेंट बहुत रेयर है? जी नहीं, फ्रीक्वेंट इस तरह के एक्सीडेंट आपको अक्सर सुनने को मिलते हैं। इनफैक्ट सबसे बड़ी ट्रेजेडी रिसेंट टाइम्स में अगर आप देखोगे तो 2018 की है, जो कि बहुत ज्यादा न्यूज में था। इनफैक्ट आपको भी शायद याद होगा 60 डेज तक, 60 दिनों तक ये पूरा आपका ऑपरेशन चला था और यहां पर डेड बॉडीज को निकाला गया था। बताया गया कि 13 दिसंबर को यहां पर यह ट्रेजेडी हुई थी और 15 जो माइनर्स हैं वो इलीगल तरीके से माइन करने की कोशिश कर रहे थे और एक काफी डीप जो आपका पिट होता है उसके अंदर जाकर फंस गए। 370 feet deep illegal coal mine आप देख सकते हो। यहां पर क्या था कि वो अंदर फंस गए थे क्योंकि क्या हुआ, अचानक से जो पानी है आसपास के एरिया से उसके अंदर चला गया था पिट के अंदर। अब आप सोचो पिट के अंदर पानी चला गया है तो किस तरह से वो बाहर निकल पाएंगे। और इसी चक्कर में यहां पर जो इंडियन आर्मी है, एनडीआरएफ है, लोकल पुलिस है, सभी लोग लगे हुए थे और 60 दिन तक ही पूरा ऑपरेशन चला था, काफी न्यूज में था और फाइनली जाकर उनकी डेड बॉडीज यहां पर निकली क्योंकि बचाया नहीं जा सका, ऑब्वियस सी बात है 60 डेज हो चुके थे। तो यहां पर सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि ये Rat Hole Mining है क्या, क्योंकि वहां पर तो बैन हो चुकी है माइनिंग, उसके बावजूद भी एक तरह का लोकल सिस्टम है बेसिकली। आप समझो मेघालय के अंदर क्या है ना कि आप प्रॉपर तरीके से माइनिंग नहीं कर सकते, क्योंकि माइनिंग अगर आप किसी चीज का करते हो तो वो फिजिबल होना चाहिए ना, उसकी कॉस्ट कम आनी चाहिए। अगर मैं कहता हूं कि कोयले का दाम है अगर 100 रुपए और माइनिंग करके आपको वो निकल रहा है 110 रुपए में, तो क्या कोयले का कोई फायदा है? नहीं फायदा है, क्योंकि कोई खरीदेगा नहीं उसको। तो यहां पर वो फिजिबल होना चाहिए। इसके लिए यहां पर क्या है कि वो फिजिबल नहीं है, बड़े क्वांटिटी में कोल नहीं देखते हैं वहां पर, बहुत ही जो छोटे छोटे कोल सीम होते हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। तो क्या होता है, इसके लिए लोकल तरीका निकाला गया है वहां पर, इसको कहते हैं रोड Rat Hole Mining. अब Rat Hole Mining में क्या होता है कि सिंपली एक बहुत ही पतला सा छोटा सा, रैट का मतलब ये नहीं कि बहुत ही रैट के होल जितना बड़ा होगा, बेसिकली 3 से 4 फीट जितना आपका एक टनल यहां पर डिग किया जाता है। तो सपोज यहां पर कुछ भी है तो 3 से 4 फीट का यहां पर टनल डिग किया जाता है ताकि लोग कोई एंटर कर सके। अब ज्यादातर छोटा सा होल है वो टनल है, इसके लिए ज्यादातर बच्चों को भेजा जाता है, इसलिए अक्सर ये आप न्यूज सुनते होंगे कि बच्चे की मृत्यु हो जाती है, ताकि अंदर जाएं वो और जो भी वहां से कोल वगैरह उनको मिल रहा है वहां से वो एक्सट्रैक्ट कर लें। अब बेसिकली इसमें दो तरीका बताया जाता है, दो तरह के प्रोसीजर होते हैं। एक बताया जाता है साइड कटिंग प्रोसीजर। इसमें बेसिकली क्या होता है कि सपोज कोई स्लोप है, ये आप देख रहे हो ना, ये पहाड़ जैसा कोई स्लोप है, तो इसके अंदर क्या करेंगे, ये यहां पर छोटा सा जो टनल है वो डिग करना स्टार्ट करेंगे और ये टनल डिग करते करते यहां पर जाते जाएंगे, जब तक उनको कोल नहीं मिल जाएगा, यहां पर कोयला नहीं मिल जाएगा, तब तक वो डिग करते रहेंगे। और यहां जैसे कोयला मिल गया फिर वहां से उसको निकालने की कोशिश की जाएगी। इसको कहते हैं साइड कटिंग, क्योंकि आप स्लोप के साइड से यहां पर कट कर रहे हो। और यहां पर जैसा कि मैंने बताया कि कोल जो है वो बड़ी मात्रा में नहीं होता है, दो मीटर मैक्सिमम, दो मीटर थिक जितना यहां पर मैक्सिमम कोल मिलता है, और जो भी है उसको निकालकर वो थोड़े बहुत पैसे बनाने की कोशिश करते हैं। आप देख सकते हो इस तरह का पिक्चर आपको देखने को मिलेगा और बच्चों वगैरह को अक्सर इसके अंदर भेजा जाता है। दूसरा एक सिस्टम होता है दोस्तों, इसको कहते हैं box cutting. Box cutting basically क्या होता है, इसी तरह का होता है लेकिन थोड़ा सा लंबा प्रोसीजर होता है। इसमें क्या है ना कि रेक्टेंगुलर ओपनिंग होती है, किसी भी जगह से यहां पर क्या करेंगे, एक रेक्टेंगुलर ओपनिंग कर देंगे और फिर यहां पर क्या करते हैं, एक वर्टिकल पिट बनाया जाता है। वर्टिकल, ये आप देख रहे हो ना, वर्टिकल यहां पर एक लॉन्ग पिट बनाया जाता है इसको होल्ड करके। फिर वहां से क्या करते हैं, नीचे वो पहुंच जाते हैं। नीचे जाने के बाद यहां पर रैट होल जैसा, जैसे बहुत ही छोटा सा टनल, उसके हॉरिजॉन्टल वे में यहां पर डिग किया जाता है और फिर यहां से कोल निकालने की कोशिश की जाती है। और इसी चक्कर में क्या होता है, कई बार कि पानी जो है वो आसपास के एरिया से आ जाता है और उसके अंदर वो ट्रैप हो जाते हैं। तो ये होता है दोस्तों आपका बॉक्स कटिंग और यहां पर इसी तरह से कोल निकाला जाता है। लेकिन यहां पर सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि इसको बैन कब किया गया, क्यों किया गया। अब देखिए इतनी ज्यादा ट्रेजेडी देखने को मिलती थी, इसीलिए जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है उन्होंने 2014 में ही बैन कर दिया था और वापस में वापस से 2015 में भी इसको अनाउंस किया कि ये बैन ही रहेगा, क्योंकि अनसाइंटिफिक तरीका है, अनसेफ है वर्कर्स के लिए, इसको इसके लिए बैन कर दिया गया। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो राज्य सरकार है उन्होंने इसको लेकर अपील भी किया था सुप्रीम कोर्ट में कि इसको बैन नहीं करना चाहिए। तो बेसिकली इससे प्रॉब्लम क्या है, एक तो आपका एनवायरमेंटल प्रॉब्लम है। एनवायरमेंटल प्रॉब्लम क्या होता है कि जो भी कोल निकाला जाता है वो आसपास के एरियाज में रख दिया जाता है, जिसकी वजह से जो ग्राउंड वाटर है, एयर पोल्यूशन है, सॉइल पोल्यूशन है, जितनी भी चीजें हैं वो आपको देखने को मिलती हैं। तो एनवायरमेंटल पर्सपेक्टिव से ये जो Rat Hole Mining है वो अच्छा नहीं है। फिर दूसरा जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो आपका जीवन का खतरा जो होता है। तो इसमें बेसिकली अक्सर देखने को मिला है, बहुत सारे केसेस देखने को मिले हैं, जैसा मैंने आपको बताया कि रेन रेनी सीजन के समय यहां पर पानी वगैरह घुस जाता है, इसके अंदर लोग ट्रैप हो जाते हैं अक्सर, और बाद में चलता पता चलता है और जिसकी वजह से मृत्यु हो जाती है। तो इस प्रॉब्लम की वजह से यहां पर एनजीटी ने इसको बैन कर दिया था। लेकिन यहां पर सबसे बड़ा क्वेश्चन है एक और दूसरा कि कितनी माइनिंग की जाती है। तो देखिए यहां पर जब लीगल था ये 2014 में जब इसको बैन नहीं किया गया था एनजीटी के द्वारा, तो उस समय का आंकड़ा है, यहां पर बताया जाता है कि मेघालय से एनुअली हर साल करीब six million tons six million tons यहां पर प्रोडक्शन होता था। इनफैक्ट यहां पर आप ये पिक्चर देख सकते हो कि मेघालय के अंदर कहां कहां पर आपको देखने को मिलेगा। और ईस्ट जयंतिया हिल मैंने आपको यहां पर दिखाया था ये, और यहां पर आप देख सकते हो ये जो ब्लैक कलर का आपको दिख रहा है डैश जैसा, यही है बेसिकली अलग अलग जगह आपको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट यहां पर एक सबसे गारो हिल्स में अगर आप देखोगे, ये तुरा जगह है, ये काफी फेमस है कोल ट्रांसपोर्टेशन को लेकर, यहीं से अक्सर कोल वगैरह जो है वो ट्रांसपोर्ट किया जाता था। तो ये है आपका जो मिनरल मैप है आपका मेघालय का। तो यहां पर सिक्स मिलियन टन्स बताया जाता था और जितने भी हैं, लेट मी टेल यू, ये जितने भी आपके होते थे माइनिंग मेघालय के अंदर, वो सभी Rat Hole Mining के तौर पर ही किए जाते थे। और जैसा मैंने आपको बताया रैट होल क्यों किए जाते हैं, क्योंकि यहां पर वो फिजिबल, इकोनॉमिकली फिजिबल नहीं है, वायबल नहीं है। क्योंकि जैसे झारखंड हो गया, वहां पर तो क्या है ओपन पिट की तरह करते हैं। ओपन मतलब कि डायरेक्टली यहां पर कुछ डायनामाइट वगैरह लाकर उसको जो है क्रैक करने की कोशिश की गई और फिर वहां से माइनिंग की जाती है। मतलब कि ठीक है वो चल रहा है जैसे चल रहा है, तो झारखंड में तो इकोनॉमिकली फीजिबल है, लेकिन यहां पर मेघालय में ये लोकली इस तरह का टेक्निक बताया गया है, इसी के तौर पर किया जाता है। ओपन पिट आप नहीं कर सकते हो मेघालय में, बेसिकली यही रीजन है। तो इसलिए यहां पर दोस्तों आई होप कि समझ में आ गया होगा आपको कि कौन, क्यों और किस लिए प्रैक्टिस ये किया जाता है। लेकिन यहां पर एक और क्वेश्चन है कि फिर जब एनजीटी ने इसको बैन कर दिया था 2015 में, उसके बावजूद भी इस तरह के एक्सीडेंट्स क्यों देखने को मिलते हैं। तो यहां पर बताया जा रहा है कि एनजीटी ने 2015 में ही बोल दिया था कि राज्य सरकार इसको सही तरीके से इंप्लीमेंट नहीं करती, जिस तरह के एक्शंस लेने चाहिए थे वो नहीं लेती, और ऐसा ट्रिब्यूनल ने खुद बोला है। इनफैक्ट ट्रिब्यूनल ने ये बोला था कि आपने प्रॉपर जो माइनिंग पॉलिसी है उसको नहीं लाए हैं, जिसकी वजह से आपको इस तरह के एक्सीडेंट्स देखने को मिलते हैं। लेकिन यहां पर एक और क्वेश्चन है कि 2012 का तो पॉलिसी है ही है मेघालय का, लेकिन अगर आप 2012 का मेघालय का पॉलिसी देखोगे तो यहां पर पता चलता है कि रोड rat hole mining इसको जो है ये एड्रेस नहीं करती है। इनफैक्ट इस पॉलिसी में तो ये लिखा हुआ था, आप इसको ध्यान से पढ़िए, small and traditional system of mining, मतलब ये rat hole mining क्या है, स्मॉल और ट्रेडिशनल सिस्टम है आपका माइनिंग का, by local people in their own land shall not be unnecessarily disturb. अब आप देखो इस तरह का अगर शब्द यूज किया गया है कि उसको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, तो ऑब्वियस सी बात है एक तरह से आप बढ़ावा दे रहे हो rat hole mining के लिए। तो यहां पर कहीं ना कहीं मेघालय को अब बहुत ज्यादा सीरियस होना पड़ेगा, क्योंकि अक्सर अक्सर ये न्यूज में आता है कि मेघालय में illegal mining की वजह से यहां पर मृत्यु हो गई है, और यही सेम कारण आपको इसमें भी देखने को मिलता है जहां पर छह मृत्यु देखने को मिली है। तो I hope दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था आपको लगभग सब कुछ समझ में आ गया होगा rat hole mining के बारे में। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए लाया हूं कोल से रिलेटेड। यहां पर आपको नॉलेज होनी चाहिए तभी आप ये चीजें कर पाओगे। तीन क्वेश्चन है, तीन स्टेटमेंट है, इसको ध्यान से करिएगा। जैसे कि क्या 50% से ज्यादा कोल का इस्तेमाल किया जाता है हमारे एनर्जी नीड्स के लिए। दूसरा स्टेटमेंट लिखा है कि बैंक नेशनलाइजेशन पहले हुआ था कि कोल नेशनलाइजेशन, जो कोल माइंस हैं उसका नेशनलाइजेशन पहले हुआ था, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तीसरा है यहां पर कि कौन सा बेस्ट क्वालिटी का कोल होता है और कहां पर पाया जाता है देश के अंदर, ठीक है। तो इसको ध्यान से पढ़िए और बताइए कौन सा करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.